सात दिन का लोन प्रोवाइड कराती हैं, छठे दिन से आपको परेशान करना शुरू कर देती हैं। ये सभी लोन एप्लीकेशन टोटली इनका रिपेमेंट नहीं करेंगे तो आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, आपका कोई CIBIL SCORE ख़राब नहीं होगा, ठीक है।
अगर आप फ्रॉड हो।
आपको ये बिल्कुल भी डरना नहीं है, आपको CIBIL SCORE बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Settlement TV। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा होगा, उसको प्रेस कर लीजिएगा। उसके बगल में एक बेल आइकन भी होता है, उसको भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो डालूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। दोस्तों आज एक बहुत ही गंभीर टॉपिक पर मैं आपसे बात करने वाला हूं, बोल सकता हूं इसको बहुत ही सीरियस टॉपिक है। टॉपिक है loan apps harassment। हालांकि अब मैं इस टॉपिक पर बहुत कम वीडियोस बनाता हूं, मेरा दूसरा चैनल है Pro Settlement TV, वहां पर मैं कुछ वीडियोस अपलोड करता हूं कुछ कुछ दिनों बाद, लेकिन मैं कंटिन्यू इस टॉपिक पर वर्क नहीं कर रहा हूं क्योंकि मैं ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस बना चुका हूं। और अगर आप मेरे चैनल पर वीडियोस की लिस्ट में जाकर देखेंगे तो उन वीडियोस पर आ, मतलब दो दो लाख के करीब व्यूज़ पहुंचने वाले हैं, ठीक है। दो लाख किसी वीडियो पे, एक लाख किसी वीडियो पे, अस्सी हज़ार, पचास हज़ार, इस प्रकार से आ, मेरी बहुत सारी वीडियोज़ हैं जो कि इतने व्यूज़ उन पर आ रहे हैं, ठीक है। तो मैं नहीं चाहता कि बार बार मैं हर वीडियो में आपको एक ही बात बताऊं, क्योंकि मैं जानता हूं कि बहुत सारे लोग जो है वो नए भी यहाँ पर जो है वीडियो सर्च के माध्यम से चैनल पर आते हैं और चैनल पर जो वीडियोज़ अपलोड की गई हैं उनको देखते हैं, ठीक है। अब एक गंभीर समस्या जो कि 2022 में शायद इस समस्या ने जन्म लिया, क्योंकि पहले जब मैं वीडियोस 2020 में, 2021 में loan apps harassment से रिलेटेड वीडियोस बनाता था, तब मुझे ये समस्या देखने को नहीं मिलती थी कि आ, मतलब आ, किसी व्यक्ति आ, व्यक्ति ही बोलूँगा, ठीक है, यहाँ पर तो वैसे हमारी एक महिला सब्सक्राइबर को परेशान किया गया है, तो किसी व्यक्ति जिसने लोन लिया है, ठीक है, उसका फ़ोटो जो भी उसने बेचारे ने सेल्फी अपलोड की थी लोन लेते समय इन फर्जी लोन एप्लीकेशन में, वहाँ से उसका फ़ोटो निकाल कर, ठीक है, मतलब फ़ोटो निकाल कर और video editor software KineMaster या इसके अलावा और भी हैं, उनके माध्यम से एक किसी वीडियो में पर्टिकुलर मतलब एक वीडियो एक ले लिया और वहाँ पर उस फेस को जो है मतलब लगा दिया, ठीक है। इसके अलावा आपकी न्यूड फोटो बना दी, उसको वायरल कर दिया आपकी contact list में। तो ये एक फ्रॉड हो रहा है, बहुत बड़े पैमाने पर ये फ्रॉड हो रहा है भारत में, और बहुत सारे लोग इससे पीड़ित हैं। एक दो नहीं, हजारों लाखों लोग इससे पीड़ित हो सकते हैं। जितनी भी फर्जी लोन एप्लीकेशन ऐसा काम कर रही है, सबसे बड़ी बात है कि ये एक इलीगल कार्य है। इलीगल कार्य तो इतना ही है कि अगर वो आपकी contact list में किसी को भी सूचना दे रहे हैं कि आपने लोन लिया है, तो ये भी इलीगल है, ठीक है, क्योंकि जो लोन एप्लीकेशन है वही लीगल नहीं है, उनकी कोई एनबीएफसी नहीं है, उनकी कोई बैंक नहीं है जिसके बोल सकता हूँ सानिध्य में वो लोन प्रोवाइड करा रहे हैं, ठीक है। तो उनकी कोई भी बैंक नहीं है, कोई एनबीएफसी नहीं है, तो फिर वो मन मर्जी तरीके से काम करते हैं, इंडिया से बाहर बैठकर ऑपरेट करते हैं एप्लीकेशंस को, और इंडिया में कुछ रिकवरी एजेंट्स को हायर करते हैं और उनसे बोलते हैं कि आप जो चाहो वो तरीका अपनाओ, बस हमें हमारा पैसा चाहिए। तो वो रिकवरी एजेंट यहाँ पर उन चाइनीज़ या बोल सकता हूँ और भी अदर कंट्रीज़ हैं जहाँ से लोन एप्लीकेशन ऑपरेट होते हैं, तो उन कंट्रीज़ से उनके आका हुक्म देते हैं और रिकवरी एजेंट रिकवरी स्टार्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ तक आपकी बात बिल्कुल समझ में आ गई होगी। अब मैं आता हूँ, देखिए जैसा कि मैंने अपने थंबनेल पर लिखा है loan apps harassment 2022, क्योंकि loan apps harassment 2022 से रिलेटेड मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए मैंने थंबनेल पर इस बात को सबसे पहले तरजीह दी है या इस बात को सबसे पहले लिखा है। अब मैं आता हूं, अगर फर्जी लोन ऐप वाले आपका न्यूड फोटो या वीडियो वायरल करने की धमकी दें तो क्या करें। सबसे पहले मैं यही आपको बताने वाला हूं, और नीचे मैंने लिखा है ध्यान दें, फिर मैंने एक फोटो की तरफ एरो किया है कि ऐसा फोटो आपका भी वायरल कर सकते हैं फर्जी लोन एप्लीकेशन वाले, इसलिए मैंने ऐसा एरो लगाया है। अब मैं पर्टिकुलर हर बात बताने की कोशिश करता हूं जो भी मैंने थंबनेल पर लिखा होता है, ठीक है। तो मैं कोई ये क्लिक बेट वाली वीडियो नहीं बनाता कि आप देखो और आपका समय बर्बाद हो जाए, ठीक है। खैर मैं मुद्दे पर आऊँगा, और यहाँ पर लिखा है ये समस्या आपका जीवन बर्बाद कर सकती है, और ये हकीकत है कि ये इतनी बड़ी समस्या है कि ये आपका जीवन बर्बाद कर सकती है बहुत ही आसानी से। मतलब आपके रिलेटिव, आपके फ्रेंड्स, उनमें आप जो है मतलब आ, बोल सकता हूँ, समझ रहे हैं ना, क्योंकि आपकी जो इमेज है वो वहाँ ख़राब हो जाएगी अगर उनके पास आपका फ़ोटो या वीडियो पहुँच जाएगा। ऐसी थिंकिंग हर किसी शख्स के दिमाग में होती है। मेरे अगर खुद का भी किसी ने फ़ोटो वायरल किया मेरी contact list में, तो मुझे खुद लगेगा कि भाई ये जो है मेरी इमेज ख़राब हो गई, ठीक है। अब इससे निकलना क्या है, मैंने सबसे नीचे लिखा है ये काम जरूर करना। अब देखिए निकलने का मैं आपको तरीका बताता हूँ, केवल आप तरीका सुनिएगा, ठीक है, आप कैसे निकल सकते हैं। देखिए बहुत सारे तथाकथित लोग, बहुत सारे ऐसे भी यूट्यूबर आपको मिलेंगे जो बोलेंगे कि हम आपको इस समस्या से बाहर निकाल देंगे। असल अगर मैं आपसे सच्चाई की बात करूं तो अभी तक मैंने जितने भी मेरे पास आ, मेल्स आते हैं, कॉल्स आते हैं, उन सभी में मैंने अभी तक ये नहीं देखा है कि कोई व्यक्ति की अगर contact list में ये फोटो वायरल कर दिया है तो वो इस समस्या से बाहर निकल गया है। देखिए वायरल हो गया मतलब हो गया, एक बार आपकी इमेज खराब हो गई मतलब कि हो गई। आपको समझना है कि अगर आपकी इमेज मान लीजिए खराब हो जाती है तो आप तो, तो फिर आपको रिपेमेंट करना ही नहीं है। फिर तो अब तू चाहे एक फोटो वायरल कर दे चाहे दस कर दे, ठीक है। आप चाहे एक गलत काम करो या दस गलत काम करो, गलत तो हो ही गया ना, तो फिर आपको रीपेमेंट नहीं करना है। ये बात ध्यान रखिएगा, रीपेमेंट एक भी रुपए का मत करना, ठीक है। ये कंडीशन तब है जब आपका फोटो वायरल कर देते हैं तब। अगर धमकी दे रहे हैं तो आपको क्या करना है ये भी सुनिएगा। कोई भी रिकवरी एजेंट फर्जी लोन एप्लीकेशन का अगर आपसे ये बोल रहा है कि मैं आपका फोटो वायरल कर दूंगा, मतलब nude फोटो वायरल कर दूंगा या न्यूड वीडियो वायरल कर दूंगा, ठीक है, तो आपको तत्काल अपने नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में जाकर कंप्लेंट रजिस्टर करानी है। अगर नहीं करते, इनकेस नहीं करते हैं, तो जो भी उच्च अधिकारी हो, मतलब मान लीजिए आप एक नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में गए, वहाँ पर कंप्लेंट नहीं रजिस्टर कराई जाती है, तो जिला मुख्यालय जाइए पुलिस के, एसएसपी ऑफिस जाइए, वहाँ पर अपनी कंप्लेंट लेकर जाइए, ठीक है। ये काम आपको करना है। उससे पहले एक काम जरूर कर लीजिएगा, मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है how to delete contact list from loan apps, ठीक है, उस वीडियो को आप देख लीजिएगा, वीडियो आपके काफ़ी काम में आ सकती है। बहुत सारी लोन एप्लीकेशन पे ये ट्रिक वर्क कर रही है, क्योंकि आप वहाँ पर कमेंट्स भी चेक करेंगे ना, तो वहाँ पर कमेंट्स में ही लोगों ने बता दिया है कि ट्रिक ने वर्क किया है या नहीं किया, ठीक है। खैर, अब मैं देखिए एक बात आपको और बताता हूँ कि अगर आपकी contact list रिमूव हो जाती है, बहुत ही अच्छी बात है। इन केस अगर रिमूव नहीं होती है तो आप तत्काल, अगर आपको धमकी दे रहा है कोई भी रिकवरी एजेंट कि हम आपका फोटो वायरल कर देंगे, तो अभी, मतलब अभी धमकी दी और तुरंत ही आपको एक्शन ले लेना है, तुरंत ही आपको कंप्लेंट रजिस्टर करानी है। उस कंप्लेंट को अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर लगाना है, फेसबुक स्टेटस पर लगाना है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। व्हाट्सएप के माध्यम से भी सूचना दीजिएगा, फेसबुक के माध्यम से भी सूचना दीजिएगा, जो भी आपके परिचित हैं, ठीक है, जो भी आपके contact list में नंबर है सभी को। एक जरूरी काम ये कर लीजिएगा कि जो आपको लग रहा है कि जैसे कुछ आपके फ्रेंड्स हैं जो कि इस बात को समझेंगे और आपको लग रहा है कुछ ऐसे भी लोग हैं जैसे कि आपके बॉस हो गए, ठीक है, आपकी कोई मान लीजिए फीमेल बॉस हैं, या कोई मान लीजिए उसमें आपकी महिला मित्र ऐड हैं, या आपके कोई पर्सनल सगे संबंधी, आपके चाचा मौसा फूफा, कोई कोई भी ऐड हो सकता है, नाना, और आपको ऐसा लग रहा है कि अगर इनके पास व्हाट्सअप कर दिया और मेरी इमेज जो है वो डाउन हो जाएगी, ठीक है, तो आपको पहले ही उनको बता देना है कि मेरे मोबाइल फ़ोन को एक फर्जी लोन एप्लीकेशन द्वारा एक्सेस कर लिया गया है, या आप बोलूँ तो इस मोबाइल फ़ोन को हैक कर लिया गया है, ठीक है। अब वो मेरे फ़ोटो से छेड़छाड़ करके आपके पास मेरी मॉब फोटो भेज सकते हैं। अगर वो ऐसा करते हैं, आपके पास कॉल करते हैं, आपसे कुछ अभद्र भाषा का प्रयोग करते हैं, तो आप सीधे बोलिएगा कि मेरा, मैं ऐसे इस व्यक्ति को, इस नाम के व्यक्ति को नहीं जानता हूँ, ठीक है। तो जब वो दो एक जगह कॉल करेगा रिकवरी एजेंट, तो उसको हर जगह से यही जवाब मिलेगा कि मैं इस शख्स को नहीं जानता हूँ, ठीक है। और एक बात और समझा दीजिएगा कि स्ट्रिक्टली आप उस रिकवरी एजेंट से बात करें, मतलब जो भी आपकी contact list में लोग हैं उनको ये बात समझाइएगा कि आपको स्ट्रिक्टली बात करना है कि ऐसे किसी शख्स को हम नहीं जानते हैं, ठीक है। और इसके बाद जब वो रिकवरी एजेंट बार बार अलग अलग नंबर्स पर मैसेज करेगा, कॉल्स करेगा, तो सब तरफ से एक ही जवाब आएगा कि हम नहीं जानते हैं, ठीक है। अब इसके बाद भी मैंने देखा है कि जो रिकवरी एजेंट है वो फ्रस्ट्रेशन में वीडियो एडिट करके सभी व्हाट्सअप पर भेज देते हैं, सभी के जितने भी उसकी contact list होती है ज़्यादातर पर भेज देते हैं। खासकर जो फीमेल लोग ऐड होती हैं या फीमेल जो होती हैं उनके जो हस्बैंड होते हैं या कोई उनके फादर हैं या उनके ब्रदर हैं, तो उनका नंबर पर ज़रूर वो लोग भेजते हैं। अगर उनको ऐसा लग जाता है रिकवरी एजेंट्स को कि ये इनके रिलेटिव का नंबर है, इनके खास रिलेटिव का नंबर है, जैसे कि कोई फीमेल है उनके ब्रदर का नंबर है, तो वहाँ पर वो उस चीज़ को ज़्यादा भेजेंगे, ज़्यादा उस प्रेफर करेंगे उस नंबर पर भेजना, ठीक है। ऐसा मैंने देखा अभी तक। तो अगर आपके साथ ऐसा कुछ भी होने वाला है तो पहले ही इन्फॉर्म कर दीजिए, ये एक बेस्ट वे है। और हाँ, तथाकथित जो यूट्यूबर्स हैं जिनकी आप वीडियो थंबनेल पर क्लिक करके तुरंत देख लेते हैं, जिसमें केवल एक ही इन्फॉर्मेशन होती है, रोज रिपीटेटेड वही कंटेंट, ठीक है। तो ऐसे लोगों की वीडियो से देख देखें, मैं ये मना नहीं कर रहा हूँ नहीं देखें, ठीक है। आप देखो, आपका मन करता है आप देखो, क्योंकि आपका मन करेगा, वो थंबनेल इस प्रकार का डालेंगे, आपको क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आप वो वीडियो देखते हैं और आपको रिपीटेटेड वही जानकारी मिलती है तो ऐसे लोगों को अनफॉलो करो और बार बार इस चीज़ को दिमाग पर मत बैठाओ। डिप्रेशन का सबसे बड़ा कारण है ये तथाकथित लोग जो कि डेली एक ही बात को घुमा फिरा के वही रिपीट कर देना, ठीक है, कुछ मतलब गलत इलीगल कोर्स आपको बेच देना। तो ऐसे जो लोग काम कर रहे हैं ऐसे लोगों से दूर रहें। मुझसे अगर आप संपर्क करना चाहते हैं तो देखिए मैं आपको सीधे क्लियर कट में बात करूंगा। मैं कोई आपसे कोई फीस चार्ज नहीं कर रहा हूँ, कोई आपसे पैसे नहीं मांग रहा हूँ। मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। कुछ मैसेज का मैं रिप्लाई कर पाता हूँ, इतने ज़्यादा मेरे पास मैसेज आते हैं क्योंकि बहुत सारी मैंने वीडियोज़ में बता रखा है ऑलरेडी। तो मेरे पास जब लोग मेरी वीडियो वॉच करते हैं तो वहाँ पर मेरा व्हाट्सअप नंबर पर मुझे मैसेज करते हैं और मुझे खुद अफसोस होता है कि मैं बहुत सारे मैसेज का रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ, क्योंकि देखो हर व्यक्ति की अपनी एक पर्सनल लाइफ है, ठीक है। तो मेरी भी एक लाइफ है, आ, मुझे घर के भी काम करने होते हैं, मुझे अपने ऑफिस के भी काम निपटाने होते हैं, मुझे बहुत सारे काम करने होते हैं। उसके बाद जब मेरे पास फ्री टाइम होता है तो मैं आपके मैसेज के रिप्लाई करने की कोशिश करता हूँ। मान लीजिए अगर मैसेज ही आ गए सौ डेढ़ सौ, तो मैं कितने बजे सोऊंगा और कब मैं उठूंगा, मेरा जो रूटीन है वो पूरा नहीं हो पाएगा और पता नहीं कहीं मैं मैं भी डिप्रेशन का शिकार हो जाऊँगा, ठीक है। तो अगर मैं आपके मैसेज का रिप्लाई नहीं दे पा रहा हूँ तो जो मैंने आपको तरीका बताया है, आपको नियरेस्ट पुलिस स्टेशन जाना है या ऑनलाइन साइबर क्राइम की पोर्टल में कंप्लेंट रजिस्टर करानी है। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब देखिए, फर्जी लोन एप्लीकेशन की शिकायत आपने पुलिस में तो कर दी, ठीक है, अब CYBERCRIME PORTAL में भी आपने शिकायत कर दी, फिर कहाँ शिकायत करनी है? अब देखिए एक और जगह आपको शिकायत करनी है, वो है आरबीआई का SACHET PORTAL.
जब आप 100% श्योर हो जाएं कि एप्लीकेशन फर्जी है, मतलब कि वो आपको लोन एग्रीमेंट लेटर प्रोवाइड नहीं करा रहे हैं, वो आपको अपनी एनबीएफसी का नाम नहीं बता रहे हैं, अपनी बैंक का नाम नहीं बता रहे हैं, या लोन एग्रीमेंट लेटर फर्जी प्रोवाइड करा रहे हैं। जितनी भी सात दिन की, मैं आपको फिर से कह देता हूं यहाँ पर, जितनी भी सात दिन की लोन एप्लीकेशन है फर्जी होती है, ठीक है। बोल सकता हूँ 99.99% लोन एप्लीकेशन जो कि सात दिन का लोन प्रोवाइड कराती हैं, छठे दिन से आपको परेशान करना शुरू कर देती हैं। ये सभी लोन एप्लीकेशन टोटली फ्रॉड होती हैं, फर्जी होती हैं। तो ऐसी किसी भी लोन एप्लीकेशन से आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप इनका रिपेमेंट नहीं करेंगे तो आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, आपका कोई CIBIL SCORE ख़राब नहीं होगा, ठीक है। आपको ये बिल्कुल भी डरना नहीं है, आपको CIBIL SCORE बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। कंप्लेंट कराने की बात मैं क्यों बार बार बोलता हूँ अपनी हर वीडियो में, इसलिए बोलता हूँ क्योंकि कंप्लेंट की कॉपी आपके पास होगी तो आपके डॉक्यूमेंट्स का अगर ये लोग मिसयूज करेंगे, मान लीजिए कोई इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन में आपके पैन कार्ड का इस्तेमाल कर लिया, इंटरनेशनल बहुत सारे ऐसे ट्रांजैक्शन होते हैं ऑनलाइन जहाँ पर एक पैन नंबर की आवश्यकता होती है। अब आपके पैन कार्ड नंबर का इस्तेमाल करके करोड़ दो करोड़ का कोई ट्रांजैक्शन हो गया तो आप मुसीबत में फंस जाएंगे, और फंस नहीं जाएंगे उस मुसीबत से आपको बाहर निकलने में काफ़ी परेशानी आएगी। तो आपके पास कंप्लेंट होगी, उस कंप्लेंट में ये और लिखा दीजिएगा कि मुझे ऐसा डर है कि ये लोग मेरे आधार कार्ड पैन कार्ड का मिसयूज कर सकते हैं। तो आपके पास एक प्रूफ होगा भविष्य में अगर कभी ऐसा आपके साथ फ्रॉड होता है कि देखिए इस संबंध में मैं कंप्लेंट ऑलरेडी रजिस्टर करा चुका हूँ, मुझे ऐसी आशंका थी और ऐसा मेरे साथ में हो गया है, ठीक है। और ऐसे लोग जो कि आपके आधार कार्ड पैन कार्ड से आपको फर्जी लोन एप्लीकेशन से लोन दिलाने के नाम पर कोर्स बेच रहे हैं, ठीक है, तो ऐसे लोगों से आप बच कर रहे हैं। मेरी आपको बस यही एक पर्सनल सलाह है। अगर आपने पैसे दे दिए हैं, कोर्स परचेज कर लिया है, फर्जी कुछ इलीगल जो लोग कोर्स बेच रहे हैं, अगर आपने ऐसे किसी भी कोर्स को परचेज किया है और कोर्स ने वर्क नहीं किया है, ठीक है, तो आप नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट करा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इलीगल कोर्स है इसके बेस पर। इसके अलावा आप कंज्यूमर फोरम में कंप्लेंट रजिस्टर कराइए, कम से कम कंज्यूमर फोरम को भी पता चलना चाहिए कि इस प्रकार के लोग भी इस देश में रहते हैं जो कि इलीगल काम पर पैसा कमाते हैं, ठीक है। तो आरबीआई के आपको सचेत पोर्टल मैंने बताई दिया, वहाँ पर भी कंप्लेंट करा दीजिएगा जब आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाएं कि एप्लीकेशन फर्जी है, यानी सेवन डेज़ का लोन देती है, छठे दिन से आपको हैरेसमेंट करना स्टार्ट कर देती है, ठीक है। तो ऐसी लोन एप्लीकेशन फर्जी होती है। और यहीं पर मैं इस वीडियो को समाप्त करना चाहूँगा। आपके जो भी सवाल हैं आप कमेंट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपके मैसेज का रिप्लाई दे पाता हूँ। इंस्टाग्राम आईडी आपको जो स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, आप इस पर मुझे फॉलो कर लीजिएगा। फॉलो करने के बाद आप डीएम के माध्यम से अपने सवालों के जवाब ले ले सकते हैं, ठीक है। हालांकि सभी के डीएम का रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ इंस्टाग्राम पे ज़्यादा से ज़्यादा आपके डीएम का रिप्लाई देने का, ठीक है। तो वीडियो को यहाँ पर समाप्त करते हैं। अगर आप लोन लेना चाहते हैं किसी जेन्युइन कंपनी से, तो मैंने True Balance लोन एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है, ठीक है। एक उनकी एनबीएफसी है True Credits Private Limited, subsidiary NBFC है ममता प्रोजेक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड।
सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड से आपको लोन प्रोवाइड करा देगी। लेवल अप लोन से बासठ दिनों के लिए लोन देते हैं कम से कम मिनिमम, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। हालांकि स्टार्टिंग लोन आपको कम रुपए का मिल सकता है, लेकिन अगर आप टाइमली रीपेमेंट करेंगे तो आपकी वो लिमिट इंक्रीज हो जाएगी। और हाँ, रीपेमेंट जरूर कीजिएगा अगर आप ट्रू बैलेंस से लोन ले रहे हैं, ऐसा मत कीजिएगा कि उसका रीपेमेंट ना करें, ठीक है, वरना आपका CIBIL SCORE हैम्पर होगा होगा, लीगल नोटिस भी आपके पास आएगा। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर के पास लीगल नोटिस आ जाता है, ठीक है। तो आप True Balance से लोन ले सकते हैं इमरजेंसी में। आप डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको लिंक दे दिया है, मेरे लिंक से अगर आप लोन अप्लाई करेंगे तो मुझे भी बेनिफिट होगा। दूसरी बात, जो लोग मेरे लिंक से लोन अप्लाई करते हैं, मैंने देखा अक्सर उनका लोन जो है वो अप्रूव हो जाता है। तो वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, फिर किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।